हमारे नए गर्ली न्यूज इंडिया चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकें दबाना ना भेले बिस्मिल्ला इर्रह्मान इर्रहीम किसी शायर ने कहा है कि तुमने चाहा ही नहीं हालाद बदल सकते थे मेरे आशू तेरी आँखों से निकल सकते थे दो कदम साथ मेरे चल के तो देखा होता खुद बखुद तेरे ख्यालाद बदल सकते थे और तुम तो ठहरे ही रहे जील के पानी की तरह दरिया होते तो बहुत दूर निकल सकते थे आज के इस प्रोग्राम के रुह रवा मंबई प्रेजिडेंट फ्याज अहमत खान साहब सेद मुनवर अली साहब रफद भाई साहब डाप्तर दानिश डार साहब कार्पोरेटर शाह आलम साहब फरीद भाई इस्टेट पर तश्रीफ फर्मा जिम्मेदारान और मजलिसे इतिहाद मुस्लिमीं के जजबात उनकी पालिसियों से इतिफाक रखने वाले हमारे भाई और हमारे गयूर बहने रिजर्वेशन हमारा हक है और अपने हग के लिए हम आकरी हग तक जाने के लिए तयार आज की मौजूदा सरकार जो महाविकास अगहारी के नाम से जानी जाती है जिसमें कांग्रेस इनसीपी और सिरसिना शामिल है मैं आपको ये बताना चाहता हूँ के मुसल्मानों की जो बत्तरीन हालत है इसे डाक्टर महमुद الرह्मान कमेटी की रिपोर्ट ने जिसने महराष्ट का सर्वे किया था और सचर कमीशन की रिपोर्ट ने जिसने हिंदुस्तान का सर्वे किया था इस बात को वाज़े किया है कि हिंदुस्तान और महराष्टे में मुसल्मानों की हालत दलीतों से जादा पस्मांदाए जिन्दगी के तमाम शोगों में चाहे वो महाशी हो, समाजी हो, तालीमी हो, सियासी हो हम इंतहाई पस्मांदाएं और आपको ये बात मालूम हो जाना चाहिए कि ये हमारी पस्मांदगी उन सेकूलर पार्टियों की देन और पलानिंग है जिनों ने बहुत लंबा पलान बनाया और मुसल्मानों को पूरे हिंदुस्तान में और खास तोर पर महराष्टे के अंदर पस्मांदाएं रखने की कोशिश की गे आज हालात कैसे हैं वो आपको पता है मैं हालात पर कुछ नहीं कहना चाहता आप मुझसे बहतर जानते है और हमारे कुछ सातियों ने कुछ हमें आइना भी दिखाया कि हमारी शक्ल सूरत क्या है और हमारी हालत क्या है मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि 2009 से 2014 तक NCP की सरकार थी मैं उस वक्त भी M.A. ले था एलक्षन से चंद महीनों पहले मुसल्मानों को जहासा देने के लिए और बेवकूब बनाने के लिए NCP और कांग्रेस की सरकार ने पांच फीसाद आरक्षन देने का आरडीनेंस से निकाला और आपको पता है कि यह आरडीनेंस से जिसकी जिन्दगी छे माह की होती है इस छे महीने के अंदर जब तक उसे हाउस के अंदर मनजूरी नहीं मिलती वो आरडीनेंस से कारामत नहीं होता एलक्षन आया जो NCP और कांग्रेस की चाहत थी वो पूरी नहीं हो सकी और उनकी सरकार नहीं बन सकी और बीजीपी और शिवसिना की सरकार बने के बाद पांच साथ तक यही कांग्रेस NCP के लोग हम मुसल्मानों के लिए रिजर्वेशन मांगने के लिए आवाज बलंद करते रहे ये भी वो सूरत हाल थी जो हम मुसल्मानों को बेवकूब बनाने के लिए थी आज अगर वो रिजर्वेशन देने में मुखलिस होते सच्चे होते हमारे हमदर्द और खेर्खा होते तो आज जब सरकार उनके पास है वो सत्ता में है और आज रिजर्वेशन वो हमें देना चाहें तो दे सकते हैं आज रिजर्वेशन की बात भी नहीं करते और आपको मालूम होना चाहिए कि रिजर्वेशन के तालुक से हमारी आवाज सुनना भी नहीं चाहते हम जो डिमान कर रहे हैं ये हमारा दस्तूरी और हमारा आईनी हक है इस मुलक में मुसल्मान दूसरी सबसे बड़ी अकसरियत है और अकलियतों में माइनारेटीज में सबसे बड़ी तेदाद हमारी है और कोई भी देश और कोई भी स्टेट उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक मुसल्मान तरक्की नहीं करेंगे और तालीम इन्तिहाई जरूरी है आज हाई कोट में भी पांच पिसद एजुकेशन लाइन से रिजर्वेशन देने की ताइद किये मैं ये कहना चाहता हूँ कि हाई कोट के जज्मेन और फैसले के बाद सरकार को रिजर्वेशन देने में कोई रुकावट नहीं है लेकिन अभी आपने दो रोज पहले हाउस के अंदर जो बात हुई थी मुस्लिम रिजर्वेशन को ले करके उस वक्त मिनिश्टर साहब ने जो जवाब दिया है वो यह कि उन्हों ने गेन मरकजी सरकार के पाले में डाली है कि 50 फीसस से ज़्यादा रिजर्वेशन देते नहीं आता जबके महराष्ट में 52 परसन रेजर्वेशन चल रहा है महराष्ट सरकार महाविकास अगारी हमें रेजर्वेशन देना नहीं चाहती इसलिए वो यह कहती है कि महराष्ट इस्टेट सरकार दिल्ली सरकार यानि केंदर सरकार जो है पचास पिसद से अरक्षन की हद बढ़ाए तब जाकर के हम रेजर्वेशन दे सकेंगे जाहिर बात है मैं यह पूछना चाहता हूँ कि अगर बात यही थी तो फिर आपने 2014 में आर्डी में से क्यों निकाला था जब भी तो यही सूरते हाल थी और जब पिछला 5 साल बीजेपी और शिशिना की सरकार थी जब भी यही सूरते हाल थी और तुम मसल्मानों के लिए रिजर्वेशन मांगने के लिए आवाज उठा रहे थे आज जब तुम्हारी सरकार है और तुम रिजर्वेशन दे सकते हो तो आज रिजर्वेशन ना देने के लिए हीले और बहाने इक्तियार किये जा रहे मैं M.I.M. के एक वरकर की हैसियत से आपको ये बताना चाहता हूँ के हम लोगों को अपने हक के लिए लड़ना होगा जब तक हम इस रास्ते के अंदर आगे नहीं बढ़ेंगे कोई हमें देगा नहीं देश की आजादी को आज जो जमाना गुजरा सतर साल के करीम इसमें इन्हों ने हमारी हालत बाकाइदा प्रोग्राम के मताबिक गलीतों से जादा पसमाना बना दी है किसी भी शुबे के अंदर मुसल्मान आगे नहीं हमारी बत्तरीन हालत की जिम्मेदार वो सरकारे रही जो देश की आजादी के बाद से बरसरे एक्तिदार रही और उन्होंने बाकाइदा प्रोग्राम के ताहत हमें गलीतों से जादा पसमाना सूरते हाल में लाकर डाला है मैं इमाईम की तमाम पालिशियों से इत्तिफाक करते हुए हमारे गुंबल के प्रेजिडेंट फियाज अहमत साहब ने जो प्रोग्राम आज धरना अंदूलन का बनाया इसकी बरपूर ताहित करता हूँ और आप से ये कहना चाहता हूँ कि अपने लिए और खास तोर अपर अपने आने वाली नसलों के लिए हमें हर हाल के अंदर अपना हक लेना होगा अगर हमारा हक दस्तूरी एतबार से मिलता है तो ठीक है और अगर दस्तूरी एतबार से नहीं मिलता है हमें ये हक छीन करके लेना होगा अपनी नसलों को अंधेरों से निकालने के लिए और अपनी नसलों को गुर्बत से निकालने के लिए पांच फीसद एजूकेशन लाइन से हाई कोड के फैसले के मताबिक हमें रिजर्वेशन मिलना चाहिए मैं इस प्रोग्राम के निकाद पर फयाज अमत खान साब उनकी पूरी टीम को जिलके गहराईयों से मुबारक बात देता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आएंदा भी इसलाइम से जब कभी हामें आवाज दी जाएगी आप उस आवाज पर लब्बै कहते हुए उन प्रोग्रामों में शिर्कत करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया